असलावलेकम दुस्मेयार अश्रीज रेटर आप देख रहे हैं Android उर्दीरीव चैलन्स बेसिकलि आज मैं आप लोग बताऊंगा कि हम WhatsApp में वीववन्स के मेसेज़़ें जो है वो अपने गैलरी में कैसे सेव कर सकते हैं Vyvonks like अगर कोई आपको photo send करता है आपको कोई video send करता है तो आप easily उनको gallery में save कर सकते हैं आप सभी दूसको पता हैं कि वर्टसब में अगर वर्टसब का कोई message आपको WhatsApp पे send करता है तो आप उनका ना तो screenshot ले सकते हैं ना उस स्वेर को gallery में save कर सकते हैं सो आज आप लोग को लायो करके बताऊंगा, आप लोग को करके दिखाऊंगा कैसल में, वीवर्स के जितने भी मेसेजज़ हैं, चाहे वो फूटू हो वीडियो हो, उनको हम मुबाइल गैलरी में कैसे सेव करेंगे, सो चलो दोसे वीडियो शुरू करते हैं, शेया भी दोस्त कर लूँ, और जैसे मैं इनको सेंड कर लेता हूँ, आप यहां पर दीख सकते हैं, चाहे बाद आगर मैं इस फोन से कोई भी पिक सेंड कर लेता ह Jacobs करा देता हूँ, once view के message में यहाँ पर अगर मैं तोड़ा सा आप लोग को बता दूँ यहाँ पर जैसे once view का section मैंने like click किया उसके बाद जैसे यह तस्वीर मुझे आ जाएगी यहाँ पर आप दीख सकते हैं once view का message naila की phone से मुझे आ गिया है उसके बाद मैं आप लोग को बताना चाता हूँ कि अगर आप यहाँ पर पिर जैसे पर कोई और तस्वीर like send करना चाते हैं या आपको कोई करें जो कि मैं आप लोग को लायो करके बता रहा हूँ कि असल मैं इनको पिर हमने save कैसे करना है मैं इनको क्लिक कर लेता हूँ once view यहाँ से सलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ यह image भी यहाँ पर मेरे पास आ जाएगी आप लोग के सामने उसके बाद इसमें अगर मैं एक और वीडियो send कर लेता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर तोड़ा सा net कर शुए है जो के message मुझे बड़ी देर के बाद आ रहा है उसके बाद यह video है और video अगर मैं once view के section पर like click करके यहाँ पर send कर लूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस mobile का like में काम खत्म होगी अब मैं आप लोग बताता हूँ कि असल में यह जो once view के message और photo है यह आप लोग उने कैसे save करने हैं सबसे पहले मैं आप लोग बता दूँ मैं आप लोग को video प्ले करके दिखा देता हूँ अगर मैं यहाँ पर video पे click कर लोँ यहाँ पर click करेंगे तो यह आपके gallery में save हो चुकी है जी हाँ दोस्तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आप लोग को और भी काफी सारे option मिल जाते हैं आप लोगोंने simple सा क्या करना है कि आप लोगोंने download के section पर click करना है उसके बाद अगर आप back पर जाएंगे back पर जाने की बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फिर भी आप इस video को like play कर सकते हैं और जैसे आप पर like play कर लेते हैं तो आप लोग की यह file जो है यह आपकी gallery में save हो चुकी है उसके बाद photo अगर आप देखना चाहते हैं तो photo भी आप इस तरह देख सकते हैं simple सा आप लोगोंने क्या करना है क्योंकि इस से आप screenshot तो नहीं ले सकते हैं आप यहाँ भी देख सकते हैं लेकिन आप यहाँ से जैसे आप click करेंगे तो आपकी यह file जो है यह basically आपकी gallery में जो है यह save हो जाएगी आप यहाँ भी देख सकते हैं तो आप easily क्या कर सकते हैं कि आप easily इनको gallery में save कर सकते हैं आप यहाँ भी देख सकते हैं तो यहाँ पे गैलरी में जाने के बाद अगर मैं तोड़ा सा आप लोग को बता दूँ तो बिल्लकुल फास्ट पे मेरे पास यही फाइले जो है पड़ी होगी मैं यहाँ गैलरी सेक्शन जो है वो कोल लेता हूँ उसके बाद अगर मैं बैक पे जाऊँ, बैक पे जाने के बाद आप यहां भी देख सकते हैं जैसे मैं गैलरी को उपन कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहां पे Save to OneSweep का लाइक एक फोल्डर बन गया है वो प्लाइक लाइक आप लोग जान गये होंगे कि हैसल में हम वो वर्टसप का कैसे सेव कर सकते हैं और बेसिकली मैं आप लोग बताओ दू कि यह नार्मल वर्टसप में नहीं होता है, यह GP वर्टसप में होता है यह मुझे पहले बताना चाहिए था लेकिन मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग जीबी वर्टसप में अपना नमबर लाइक लॉग इन करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं तो आप एजली वान स्विव के मैसेज़ जो हैं वो सेव कर सकते हैं उमीद करता हूँ आप लोग को यह वीडियो जो हैं पसंद आई होगी यह जानकारी आप लोग को अच्छी लगी होगी वीडियो लाइक करें शेर करें और दोस्तों चैनल भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली दुने में आपको वायलन टिकनलोजी के टिप्स और ट्रिक्स डेली वेस्ट पे योट्यूब में मिलते रहें शुक्रिया